इस वीडियो में मैं आप लोगों को betnesol N के बारे में बताऊंगा। betnesol n drop का इस्तेमाल आपको कब करना चाहिए, इस ड्रॉप से क्या फ़ायदा होता है, इस ड्रॉप के क्या क्या साइड इफेक्ट हैं, इस ड्रॉप का इस्तेमाल आपको कैसे करना चाहिए, यह ड्रॉप इस्तेमाल करने के बाद किस प्रकार काम करता है, यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। मैं डॉक्टर सी एस, हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले आइकन को अवश्य प्रेस करें ताकि हम स्वास्थ्यवर्धक और ज्ञानवर्धक वीडियो जब भी लाए तो आपकी मदद हो सके। इस ड्रॉप के प्राइस की बात करें तो यह आपको केवल अठारह रुपए में मिल जाने वाला ड्रॉप है। इसे बनाने वाली कंपनी का नाम है Glaxo Smith kind pharmaceutical company. इस कंपनी द्वारा इस ड्रॉप को बनाया जाता है। इस ड्रॉप में मिले हुए कंटेंट की बात करें तो बेटामेथासोन और नीमोसिन मिलाया गया है। इस ड्रॉप का इस्तेमाल आपको कब करना चाहिए तो इसके इस्तेमाल में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आँख, कान में बैक्टीरियल इन्फेक्शन का इलाज करने के लिए इस ड्रॉप का इस्तेमाल किया जाता है। इस ड्रॉप से होने वाले फायदे में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि Betnesol N eye and ear drop ofloxacin और बीटामेथासोन का एक कॉम्बिनेशन है, जिसमें ओफ्लॉक्सासिन एक एंटीबायोटिक है जो संक्रमणीय बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकता है। बीटामेथासोन आंख, कान के संक्रमण के कारण होने वाले दर्द, लालिमा, खुजली, छाले, आंख में पानी आना या कान के डिस्चार्ज जैसे लक्षणों से राहत देने में काफ़ी हद तक मदद करता है। इस ड्रॉप को आपको इस्तेमाल कैसे करना है तो इसके इस्तेमाल में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि यह दवा केवल बाहरी इस्तेमाल के लिए है। इसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार और अवधि में लें। इस्तेमाल करने से पहले लेबल की जांच कर लें। ड्रॉप को पकड़ें और आंख, कान के करीब रखें। धीरे धीरे ड्रॉप को निचोड़ें और दवा को निचली पलक या कान के अंदर डालें। अतिरिक्त द्रव्य को साफ कर लें। इसकी डोज में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आपको समस्या ज़्यादा है तो आप इसे सुबह, दोपहर, शाम तीन टाइम इस्तेमाल करें। इस ड्रॉप की दो बूंदें अपने आंख में डालें तो अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर आपको समस्या कम है तो केवल रात में इस्तेमाल करें तो अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। यह ड्रॉप इस्तेमाल करने के बाद किस प्रकार आपके आंखों पर काम करता है तो इसके काम करने के तरीके में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि betnesol n drop यह दो दवाओं का मिश्रण है, बीटामेथासोन और नियोसिन। बीटामेथासोन एक स्टेरॉयड है जो उन केमिकल मैसेंजर प्रोस्टाग्लैंडिन को बनने से रोकता है जिसकी वजह से आंख या कान में सूजन, लालिमा, खुजली की समस्या होती है। नीमोसिन एक एंटीबायोटिक है यह बैक्टीरिया को महत्वपूर्ण जैविक कार्यों के लिए आवश्यक प्रोटीन के संश्लेषण को रोक को रोककर काम करता है, जिससे हमारी समस्या बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। इस ड्रॉप से होने वाले सामान्य साइड इफेक्ट में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट आपके लंबे समय तक बने रहते हैं या आपके लक्षण और गंभीर होने लगते हैं तो आपको अपने डॉक्टर से अवश्य सलाह लेना चाहिए।
इस ड्रॉप से होने वाले सामान्य साइड इफेक्ट में जलन का एहसास और खुजली की समस्या हो सकती है। इस समस्या से घबराएं नहीं। अगर यह समस्या ज़्यादा हो जाए तो अपने डॉक्टर से अवश्य संपर्क करें तो अच्छा रहेगा। यह थी betnesol n drop के बारे में आवश्यक जानकारी। हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी आपको अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल को और सब्सक्राइब करें ताकि हम स्वास्थ्यवर्धक वीडियो जब भी लाएँ तो आपकी मदद हो सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।